नमस्कार दोस्तों, मैं हूं shubham kotwal. आज मैं आपके सामने एक मुद्दा लेके आया हूं जो कि Kailash project से रिलेटेड है। आपको सुनने में आया होगा कि DPR सैंक्शन हुई है Kailash project को लेके, जहां जो रास्ता है वो वाया soz Chattergala से फिर कैलाश के लिए जा रहा है। सबसे पहले चीज़ भद्रवाह का youth ये जानना चाहता है कि इतना बड़ा रास्ता क्यों, जो पुराना रास्ता वो Puneja से soz का रास्ता, जहां कनेक्टिविटी, जहां लोग पहले के रह रहे हैं, उसको कनेक्टिविटी क्यों नहीं दी जा रही है? वहाँ पे पहले ही वेजिटेशन है, वहाँ पे लोग हैं, पनज्जे की पुरानी रोड नहीं बन रही है इनसे, और ये कनेक्टिविटी नई Chattergala से दे रहे हैं फॉर पर्सनल बेनिफिट। वहाँ का जो बेनिफिट है वो किसको है? भद्रवाह को तो वहाँ से कोई बेनिफिट दिख नहीं रहा है। अगर बात करें, आप रिस्टोरेशन की बात करें, डिफरेंट डिफरेंट जगहों पे छोटी छोटी मूवमेंट्स चलती जा रही हैं। एक अभिमन्यु कोतवाल ने एक वाटर रिसोर्सेज रिस्टोरेशन की मूवमेंट डाली थी वाया डिफरेंट चैनल। जब हमने उसके बारे में स्टडी किया, हमने देखा इनसे 30 चश्मे रिस्टोर नहीं हो रहे, और जब उनकी बात की जाए तो वो बोलते हैं कि ये इसलिए रिस्टोर नहीं हो पा रहे क्योंकि कैलाश से जो पत्थर गिरते हैं, लैंडस्लाइड गिरते हैं, वो इन चश्मों पे एडवर्स इफेक्ट करते हैं। तो आप जब इतनी बड़ी रोड निकालने जाएंगे तो वो फ्लोरा एंड फॉना को एडवर्स इफेक्ट नहीं करेगा क्या? सबसे पहली बात, youth ये जानना चाहता है कि इसकी जो स्टडी है वो किस बेसिस पे हो रही है, क्योंकि मुझे पता है जहाँ तक कि जब प्रोजेक्ट की बात की जाए, जो प्रोजेक्ट की हमेशा मूवमेंट होती है वो हमेशा regarding to geology, Zoology, Botany, Sociology and Environmental science पे इम्पैक्ट को देखकर होती है। लेकिन जब बात करें इस प्रोजेक्ट की, तो इस प्रोजेक्ट की भनक अभी तक भद्रवाह के चुनिंदा बंदों को है, ज़्यादा मास को इस प्रोजेक्ट के बारे में पता भी नहीं है। अगर बात की जाए अगर इस प्रोजेक्ट के बारे में, तो हमारी जम्मू के भद्रवाह के सभी youth की यही डिमांड है कि ये पनज्जे से रास्ता पुराना निकलता है, उसी रास्ते को पक्का किया जाए, soz को कनेक्टिविटी दी जाए, ताकि वहाँ का टूरिज्म भी बढ़े, भद्रवाह का टूरिज्म भी बढ़े और भद्रवाह को कहीं ना कहीं उसका बेनिफिट मिले। Chattergala वाले रास्ते का तो अभी तक किसी को कोई बेनिफिट दिख नहीं रहा है, और उसके लिए मैं चाहूँगा कि भद्रवाह से और लोग आगे आएँ। ये अपनी पार्टीज के जो आपके अपने अपने गोल है, इनको साइड लाइन करके आपको आगे आना पड़ेगा, क्योंकि अगर आप आगे नहीं आते हैं तो कहीं ना कहीं आप अपनी ही कम्युनिटी के साथ दगा कर रहे हैं, आप अपने ही भद्रवाह के साथ दगा कर रहे हैं। आपको सबको आना पड़ेगा एक साथ, हिंदू मुस्लिम कोई भी कम्युनिटी है उसको इसके लिए बोलना पड़ेगा। अब बात करते हैं बाकी की, इसके ऊपर इफेक्ट्स क्या क्या आते हैं। भद्रवाह में हिमालयन थार जो है, जिसको जंगली बकरी भी बोलते हैं, जो कि नियर थ्रेटेंड स्पीसीज में IUCN में रेड लिस्ट में है, और वो डिक्लाइन हो रही है ड्यू टू हंटिंग, और उसका हैबिटेट लॉस हो रहा है। उसी के साथ एक मस्क डियर है जिसको मस्टस मैस्चिफस भी बोलते हैं, वो छोटा सा हिरन होता है, उसकी हंटिंग ईजिली एक्सेसिबल हो जाएगी अगर ये रोड बनती है तो। दूसरी चीज़ है वो फ्लोरा एंड फॉना को अफेक्ट कर रहा है, उसमें कई पौधे हैं जिनकी स्पीसीज खत्म हो रही है। नीचे आप एक पौधों की रिसर्च का सेंटर बना रहे हैं, ऊपर आप पहाड़ उखाड़ रहे हैं और आप ये किसको ढोंसले दे रहे हैं, ढकोसले दे रहे हैं कि हम जी यहाँ पे आयुर्वेदिक रिसर्च हब बनाएंगे, आयुर्वेदिक, ये ऊपर से आप पहाड़ ही उखाड़ देंगे तो आयुर्वेदिक रिसर्च वहाँ पे किसकी होगी? तो वहाँ पे स्पीसीज मिलती है, बिष्ट मिलता है, वहाँ पे मुलेठी मिलती है, तो वो सब वहाँ पे ख़त्म हो जाएगा। मेरी गुजारिश है लोगों से कि लोग आगे आएँ, इसके बारे में बात करें, पूरे जितने भी डिस्ट्रिक्ट डोडा के लोग हैं वो सारे आगे आएँ और इसके लिए बात करें। अगर बात की जाए कि जो ये कंस्ट्रक्शन है वो एक डिवास्ट इफेक्ट करेगी फ्लोरा एंड फाना पे। अगर बात करें कि यहाँ पे जो, अगर होमवर्क की बात करें, जो एक लैक ऑफ वर्क है वो रिसर्च में शो होता है। हम चाहते हैं कि इसकी एक कंक्रीट स्टडी होनी चाहिए, वो भी रास्ता कहाँ तक, Puneja Soz, बस इतनी ही कनेक्टिविटी हमें चाहिए। इसलिए मैं एक बार फिर से भद्रवाहियों से बार बार गुजारिश करूंगा कि आप आगे आइए। एक बार पहले भी कैलाश को छेड़ने की कोशिश की थी और वहाँ पे सैलाब आया था, तो प्लीज़ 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 दोबारा वही हालात मत बनाइए। एक बार मैं फिर से गुजारिश सबको करता हूँ कि इस, ये एक सिर्फ एक सिंगल इंसान की मूवमेंट नहीं है, ये पूरे भद्रवाह की मूवमेंट है, ये पूरे चिनाब रीजन की मूवमेंट है। आप सबको आगे आना पड़ेगा, आप सबको बोलना पड़ेगा, क्योंकि ये सिर्फ एक नीरू को इफेक्ट नहीं कर रहा, एक तवी को इफेक्ट नहीं कर रहा, ये पूरे भद्रवाह को इफेक्ट कर रहा है, भद्रवाह के टूरिज्म को इफेक्ट कर रहा है। अगर बात की जाए टूरिज्म की, तो आप अभी भी देख रहे हैं कि जो भी डेपुटेशन आते हैं, बाहर के आते हैं, उनको श्रीनगर दिखाया जाता है, उनको भद्रवाह नहीं दिखाया जाता, बोलते कि रोड कनेक्टिविटी नहीं है। अभी तक भद्रवाह के बेसिक रोड कनेक्टिविटी को पूरा नहीं किया गया और आप कैलाश के लिए प्रोजेक्ट दे रहे हैं। पहले, सबसे पहले आप भद्रवाह की रोड कनेक्टिविटी देखिए, Puneja को देखिए, सरोल बाग को देखिए, डंडी को देखिए, आपने हॉस्पिटल बना दिया, वहाँ पे स्टाफ नहीं है, उसको देखिए। आपके पास बहुत सारे मुद्दे हैं पहले देखने के लिए। पर्सनल बेनिफिट के लिए इस मुद्दे को मुद्दा नहीं बनाइए। Chattergala की रोड भद्रवाह के youth नहीं डिमांड कर रहे और भद्रवाह के youth आने वाले टाइम पे सड़कों पे उतरेंगे इसके लिए। आपने बिश्नोइयों को देखा होगा, बिश्नोई भी उतरे थे, वो चिपकू मूवमेंट स्टार्ट की थी, वैसी एक मूवमेंट अब भद्रवाह में स्टार्ट होने जाएगी अगर कैलाश के लिए रास्ता जाएगा। बस मैं इतना ही बोलना चाहता हूँ आज मेरी तरफ से। धन्यवाद। जय भारत, जय हिंद।